छेमे गुर्णानक गुरु अर्गुविन सहब जीजिए संगत ने सवाल किया था पाच्छा संगत में कैसे बैठते हैं? प्यार सेवाली अधान गुर्णानक तो गुरु हर्गुविन सहब जी कहना लगे मैंने तो करके दिखा दिया अभी तक सामझ में नहीं आया कहने कि अकाल तकत सहब कर देखो अकाल का तकत अकाल तकत सहब शेशिरी हरमंदर सहब के दर्शन होते हैं प्यार से वह लिए धन गुर्णान कि वाओ अगर तू राज की तकत पर भी बैठ गया है प्रभू को मत भूलना वहां से हरमंदर सहब के दर्शन होते हैं पर हरमंदर सहब में एक बार बैठ जाओ तो अकाल तकत सहब के दर्शन नहीं होते हैं प्यार से वह लिए धन गुर्णान कहने का भाव जब गुरू के चरनों में आके बैठ जाओ फिर चाहे राजा भी हो अपने आपको भुला दो प्यार से वह लिया धन गुर्णानक धन गुर्णानक यहां पर तो भाई उसकी जोली बरती है जो अपने आपको भुला कर आए कोई मंत्री बन कर आए कोई परदान बन कर आए कोई बड़ा कीरतिनिया बन कर आए खाली रह जाएगा प्यार से वली अधान गुरु नान यहाँ पर तो वो जोली भर के लिके आता है जो कुछ नहीं है अपने आपको कुछ नहीं ज्यानि संसिंग जी मस्कीन जी बचन किया करते थे अपने ओदे को जहां पर जोड़े उतारे हैं वही पर छोड़ कर आजाओ प्यार से वली अधान गुरु नान आज का प्रकरण साथ संगा जी बड़ा कमाल का है बड़ा ही कमाल का प्रकरण है हम लोग यह समझते है ए फ्रेंड इन नीड इस फ्रेंड इंडीड यह कहावत बनी हुई है कि जो मुसीवत के वक्ते काम आई वही सचा दोस्त है प्यार से वली अधान गुरु नान कोई गुरु महराज जी कहते हैं पांच में गुरु नान नहीं प्यार से वली अधान गुरु नान यह धार नहीं गलत है कोई दोस्त मुसीबत में काम नहीं आता प्यार से वोलिया धन गुरु नानक धन गुरु नानक बड़े ही अनोखे धंग से गुरु अरजेंदिव जी महाराज इस शबद में समझा रहे है कि मित्र कैसा हो किसी अपना मित्र बना मित्र में गुण क्या-क्या होते है बड़े कमाल का धंग है साथ संगत जी गुरु अरजेंदिव जी महाराज का इस शबद में समझाने का कि मित्र कैसा हो हम कैसे इंसान को अपना मित्र बनाए प्यार से वोलिया धन गुरु नानक धन गुरु नानक अगर तो ध्यान से सुन लिया ज्यान हो जाएगा कि असल में हम कर क्या रहे है प्यार से वोलिया धन गुरु नानक मोह के बंदन तूट जाएंगे अगर इसे कोई समझ जाए धन गुरु नानक धन गुरु नानक कि अधरु कि रहे है ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होई मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होई जाते बिर्था कोई न होई मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई अपने लोग को तीनो मीत सगल मनोरत मुकत पद दीत अपने लोग को तीनो मीत सगल मनोरत मुकत पद दीत अपने लोग को तीनो मीत सगल मनोरत मुकत पद दीत अपने लोग को तीनो मीत सगल मनोरत मुकत पद दीत अपने लोग को तीनो मीत सगल मनोरत मुकत पद दीत ऐसा मीत करो सब को ए मीत करो सब को ए ऐसा मित करो सब को, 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 ऐसा मित करो सब को कोई नहोए जाते भिरता कोई नहोए मीत करो सब कोई जाते भिरता कोई नहोए मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई कर दो कर दो कर दो अपने सुआयर देले तारया दूख दनत रोग सागंग विदारया अपने सुआयर तारया दूख दर दरोग सागंग विदारया अपने सुआयर देले तारया दूख दर दरोग सागंग विदारया अपने सुआयर देले तारया दूख दर दरोग सागंग विदारया अपने सुआयर देले तारया दूख दर दरोग सगंग विदारया ऐसा मीत करो सब को ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को जाते बिर्था कोई न होए जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई कर दो कर दो कर दो रसना की दी बोलत राम कूरन हो एं सगने काम रसना की दी बोलत राम कूरन हो एं सगने काम रसना की दी बोलत राम रसना की दी बोलत राम कूरन हो एं सगने काम रसना की दी बोलत राम कूरन हो एं सगने काम रसना की दी बोलत राम कूरन हो एं सगने काम रसना की दी बोलत राम कूरन हो एं सगने काम रसना की दी दी बोलत राम कूरन हो एं सगने काम ऐसा मीत करो सब को एं मीत करो सब को एं ऐसा मीत करो सब को एं मीत करो सब को एं ऐसा मीत करो सब को एं मीत करो सब को एं जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई कर दो कर दो कर दो अनिक बार नानक बलहारा सफल दर्शन गोविंद हमारा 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 सफल दर्शन गोविंद हमारा नानक बलहारा अनिक बार नानक बलहारा अनिक बार नानक बलहारा सफल दर्शन गोविंद हमारा अनिक बार नानक बलहारा सफल दर्शन गोविंद हमारा अनिक बार नानक बलहारा सफल दर्शन गोविंद हमारा ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को जाते बिरता कोई नहोए जाते बिरता कोई नहोए मीत करो सब को जाते बिरता कोई नहोए जाते बिरता कोई नहोए मीत करो सब को ऐसा मीत करो सब को मीत करो सब को जाते बिरतागी मैं जाते बिरता नहोए प्यास से बोलिए धन गुरु नालक, सारे बोलिए धन गुरु नालक, धन गुरु नालक, ऐसा मीत करो सब को जानते बिर्था कोई न हुए, पांच में गुरु नालक, गुरु अरजिन दिव जी माराज समझा रहे हैं, कि भाई मित्तर कैसा हो, प्यास से बोलिए धन गुरु नालक, धन गुरु नालक, धन गुरु नालक, दास फिर से ये बात रिपीट करता है, इस प्रकरण को अगर थिने ध्यान से समझ लिया ना साथ से गेचा पूरी सुर्ती इस शबद में टिकाए रखना अगर यह सबद आज गुरूने किरफा की हिर्दे में उतर गया मोह के बंदन तोट जाएंगे है प्यार सिवोलिय अधन गुरुनान क्योंकि हम जिने मितर समझे बैटे हैं आच्छा गुर्जेंदर जी महाराजी समझा रहे हैं, सर्वन कीजिए मन मुखा केरी दोस्ती माया का सन बंद वेख दे आही पज जाँ, कदे न पायन बंद जिचर पेलन खावड़े जिचर रखन गंड़े जित दिन किछ ना हो वई तित दिन बोलन गंद यार सिव लिए धन गुर्णानक धन गुर्णानक क्या कह रहे हैं गुर्ण अर्जेंदर जी महाराज मन मुखा केरी दोस्ती जिनने तु अपना मित्तर समझ बैठा है माया का सन बंद केवल माया का सन बंद है धन का जब तक तेरे पास धन है सुख है तेरे पास है वे ख़दिया ही पाज़जान कदे न पायन बंद अगर तुझ पया कई बूल बूले किसे कोई दुख आ गया सब भाग जाएंगे प्यार से बोलिया धन गुर्णान कईों को तो अपने एक्स्पिरंस होगा भी अगर नहीं हुआ है तो हो जाएगा प्यार से बोलिया धन गुर्णान समय नहीं लगता बड़ी ध्यान से समझना आगे वरोजेंद्यद्य महारा समझा रहे हैं मैं नहीं कहरा नहीं है हमारे इतने भी जनें हम दोस्त वित्तर समझते हैं ये खाने-पिने के दोस्त है तो किष्से बोली धन गुर्णान कितने कुल कर समझा रहे हैं जिचर पैनन कावने, तिचर रखन गंड, तेरे साथ गंड तब तक है, तेरे साथ सनबंद तब तक है, जब तक तु उन्हें खिला पिला रहा है, प्यार से बोलिये धन गुर्णान, जित दिन किछ न हो वही, तित दिन बोलन गंड, ध्यान से समझना, एक होता है कि आप से उ धन गुर्णान, धन गुर्णान, केवल आपसे दूरी बना लेंगे यसा नहीं है, फिरुछ एंड जी महाराज कहते है, वह आपके खिलाफ बोलना शुरू कर देंगे, जिस दिन आपसे उन्हें सुख मिलना बंद हो गया, प्यार से वह द्लीये धन गुर्णान, धन गुर् प्रीतम जान लेहो मन माहि अपने सुक्षु ही जग फांद्यों को काहूं को नाहि यह बात किसे नहीं पता है देखिए जो important बात होती है वो हर को ही समझाता है प्यार से बोलिये धन गुर्णालक यह जो बात जो चल रही है जो शिक्षा गुरुर्जंदेजी महाराज दे रहे हैं यह हर गुरु ने दी है हर भगत ने दी है कितनी जरूरी बात होगी यह क्यों जरूरी है क्योंकि बड़ करता है मोह के चक्कर में और मोह है क्या कोई रसी नहीं है पर हम बंदे पड़े हैं भार से वह लिए धन गुर्णालक धन गुरुर्णालक वो उधारन याद है ने दास शंगत नहीं है प्लास छौट में बता के आगे बढ़ता है एक आदमी रिगिस्तान में जा रहा है सौ वह उंठ है उसके पास तुफान आ गया उसने फट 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 उंठों को खूंटे से बाढ़ना शुरू कर दिया कि तुखान में इदर उदर न हो जाए नाइटी नाइन में निन्यान में उंठों को उसने बांद दिया एक खूंटा नहीं है पकड़ के खड़ा है कि बाग सामने महापूर्श बैठे हैं एक चोटी सी तंबू लगाके मुस्कुरा रहे कहने लगा खड़ा कि और अंदर आजा मेरे पास तुफान में वह कहता है मेरे पास एक खूंटा नहीं है छोड़ दिया तो उंठ बाग जाएगा वह महापूर्श कहने लगे भाई ये उंठ है बैठ जाएगा और इसने ऐसे ही किया रसी है नहीं हाथ में उंठ के गले में बांदी उंठ को लगा रसी बांदी है खूंटा भी गाड़ दिया उंठ बैठ गया है और जिबोलिया धन गुर्णान ये जाके मापूर्श के पास बैठा है मापूर जोर जोर से हस्दा लगे लगे मापूर्श के रहे हो जोर से उंठ में और हम इंसानों में फरक ही क्या है कोई रसी नहीं है पर मेरी घरवाली मेरे बच्छे मेरा मकान मेरी दुकान रसी कोई नहीं है अपने मोह के रसी में बंदे बैठी हैं खूंटे से प्यार से बोली अधन गुर्णानक वो कोई फर्क नहीं है यह बानी कह रही है प्यार से वोली अधन गुरु नानक गुरु तेख बाद रश्यभ ज़ा रहे हैं प्रीतम जान लेओ मनमाही के अपने मनमें यह जान लें यह बूलने की जरूरत नहीं है यहाल उनके लिए भी है सब कुछ मोह से बंदा हुआ है पाच्छा कहते हैं बड़ी गैराई से समझाते हैं कहते हैं कि संसार में रहो बबा नंसी जी महाराज बचं किया करते थे कहते थे संसार में रहो दुकान में रहो दुकान को अपने अंदर मताने दो बड़ी गाडी में बैठो मर्सीडिस में ब और नूप जाएगे, तुरूली या धन गुर्णाने, या सबता। इस सारे रिष्टेदारिया निभाओ केवल निभाओ, मौ में मत फसो। अगर यही बच्चे यही जायदाद यही जायदाद यही गरवानी भीतर आगे डूप जाएगे। प्रवार से बोलिये धन गुर्नानक, क्योंकि ये बेस है पाप का, हम जितने भी गलत काम करते हैं, इन मोह के बंदनों में फस करते हैं, और जिज दिन ग्यान हो गया था, ग्यान हो गया था, इसे कितने कितने ही प्रमान है, कि अपने करमों को खुद जहलना पड़ेगा, और कुल हाडी छूट गई, माला आ गई हाथ में, प्यार से बोलिया, धन गुर्नानक, धन गुर्नानक, गुर्नानक, गुर्वत एक बहाद और से अब जी समझा रहे हैं, सरवन किजिए, सुख मैं आन बहुत मिल बैठत, रहत चहूं जिस केरे बिपत परी सब ही संग छाडत को नावत नेरे करकी नार बहुत हित जास्यों सदा रहत संग लागी जब ही हंसत जी एह काया प्रेंट प्रेंट कर पागी प्यार से वो लिए धन गुर्नानक, धन गुर्नानक कितने प्रेक्टिकल वाति है साथ संगत जाएं, सुख मैं आन बहुत मिल बैठत, रहत चहूं दिस गेरे लोग तुझे घेर कर बैठे रहेंगे करने वाला मित्तर है आपको, सच में आपके लिए जान देने वाला है, आप विदेश में चले गए, वहां पे आपके उपर मुसीबत आ गई, वो क्या कर लेगा? प्यार से वह लिए धन गुर्नानक दान गुर्नानक दान गुर्नानक वैसे तो ऐसे मित्तर मिलते नहीं, चलो कोई हो भी आपका, इसी किसी के पास होते हैं, गुणवान इंसान होते हैं पर ऐसे ऐसे समस्य आ जाती है, आइसे ओ के बेड़ी पर लेटे हो, डॉक्तर कहता है पास मेने जाना, मित्तर क्या कर लेगा? त्यार से वह लिए धन गुर्नानक बड़ी गैराई से विचार करना इस बात को, जो गुरु तेगवादर चैप जी कह रहे हैं, सर्वन कीजिए घर के नार बहुत हित जासु, सदा रहत संग लागी, जब ही हंस्तजी एहकाया प्रेट प्रेट कर भागी यह प्रमान तो सबने सुन रखा है, विचार करके देखो, जो घरवाली है हमेशा साथ में रहना चाहती है, पती के साथ में रहकर खुश होती है, पर जिस दिन पती के ही प्रान निकल गए, शरीर पढ़ा जिस कमरे में, उस कमरे में जाने से भी डरती है प्रेट कर भागी और कहीं सपने में वो आ जाए तो किसी बाबा के पाँच चले जाती है, बाबा वो सपने में आय था, प्यार से भोली अदन गुर नाने अरे तरह पती ही आया था डर क्यों रही है, अब भूत लगता है, प्यार से भोली अदन गुर नाने धन गुर नानक, ज्यान दे रहे हैं गुरु तेग बादर से जी, रिष्टेधारी निभाओ, पर मो में पढ़कर नहीं, क्योंकि मो में इंसान पाक कमाता है, ज्यार से भोली अदन गुर नानक, धन गुरु नानक, ए बिदको ब्योहार बनियो है, जास्यों नेह लगायो, अंतबार नानक बिनहरजी को काम नायो है, गुरु तेग बादर सेःफ जी कहते हैं, मैंने तत निकाल के देख लिया है, एंड में, अंत में सिवाये गुरु नानक के और कोई काम नहीं आएगा, भिहार से वोली है, धन गुरु नानक, धन गुरु इसलिए कहा है। मीत करो सब कोए। मीत करो सब कोए। जाते बिर्था कोए न होए। मीत करो सब कोए। मीत करो सब कोए। मीत करो सब कोए। मीत करो सब कोए। प्यार से बोलिये धन गुरु नानक। जाते बोलिये धन गुरु नानक। सब धन कहो। सब धन कहो। सब धन कहो। गुरु नानक। आपके लिए ही कह रहा हूं कि प्रेद प्रेद कर भागी। बानी दोनों तरफ होती है। और घरवाली की मृत्ति हो जाए। पति का भी वही आहल होता है। प्यार से वह लिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये पहलु दोनों होते हैं। एक पहलु नहीं होता कभी। कभीर जी इस वात को अपने ढंक से समझा रहे है। सर्वन कीजिए। बात वही है। जब लग तेल दीवे मुख बाती। तब सूझे सब कोई। तेल जले बाती ठहरानी। सुनना मंदर हो। रे पारे। तो है घरी नाराथ है कोई। तू राम नाम जब स्योई। कांकी मात पिता कहुपा को कवन पुरक की जोई। कट फूटे कुंपात न पूछे। काडों काडों होई। प्यार से वह लिए धन गुरुनानक। भगत कवीर जी समझा रहे है। इता प्यारा उधारन दिया है। कहते हैं घर में घड़ा पड़ा हो। घड़ा तोट जाए। तुक्ड़े-टुक्ड़े हो जाए। रास्ते में पड़ा है। घड़ा तोटा हुआ पड़ा है। जिस परकार से उन घड़े को टुकड़ को उठाकर बाहर फेक जाते हैं तो उजे भी उठाकर बाहर फेक दिया जाएगा काढो काढो होई डिष्तेदार आके कभी यह नहीं पूछते कि तुम्हारा क्या होगा वो चला गया वो कहते है कि कभी लेके जाना है गड़ी देखते हैं सब जो प्यार करते हैं, जिसे हम मितर समझते हैं, सब को पता है, सब जाते हैं, सब गड़ी देखते हैं, कभी लेके जाएंगे, और कहीं आदा गंटा लेट हो जाएं, उनके चाहरे देखा करो, गड़ी देखते हैं, धन गुरु नानक, धन गुरु नान बाइसा बाई हरवन सिंग चाहिए मैंने सुनू सुनाई बात नहीं कह रहा हूं मेरी आंखों देकी बात है पिता मर गया है लोग शम्शान घाट में लेके गए हैं दो बेटे हैं जब पिता को जलाने लगे अंतिम तिहारी चल रही है तो बड़ा बेटे ने देखा चोटे ब दानगुर नानक एक दूसर को इसे फॉक इसारा कर रहे हैं चेहर के ज़तन कूछ चली जाएगे कुछ करो आ इक दूसर को इसारा कर रहे है थर चेहर पर शोरे कर तो पांते होंगे कमर में उससकी के चोटा बड़े कोंशार आक हाथ कु आ अखिर ने सौचा इतरने लोग द हमारी प्रावलम पता है क्या साथ संगती है सब कुछ देखते हुए, सब कुछ समझते हुए हम फिर भी उसी दलडल में फंसे हुए हैं उसका कारण पता क्या है इसका कारण गुर्णानक पाद्षा ने समझा है था भाई मर्दाना जी ने पूचा था गुर्णानक पाद्षा थे कि पाद्षा आप जब कथा करते हो प्रवचन करते हो तो बहुत सारी संगत बैठे होती है और सब के चेहरे में जलाल होता है ऐसा लगता है अब जो आपने का है उसी शिक्षा पर यह चलेंगे जब बाद में बाहर जाके इंका व्याहर देखो तो फिर से वही होता है बदलाओ बहुत कम लोगों में आता है कारण क्या है तो गुर्णानक देजी ने जवा दियो थे मर्दानिया क्या करें सत्षेंग में ये लोग बैठते हैं एक घंटा दो गंटा एक घड़ी दो गड़ी वहां पर घड़ियां लिखी होई है एक घड़ी दो गड़ी चार घड़ी जादा से ज़्यादा कोई और बाकी व्यारत के कामों में पूरा दिन बिताते हैं अगर मन जो पूरा देन करे गा अ大ए असर तो उसका होगा अगर कुष अगर को संकत ज्यादा है, असर, उसका होगा संगत ज्यादा है, अफ़ अगर सब्सके ज्यादा है से लिए यह घ्यानेट, यह स्कूल है अगर यह सब नहीं अपनाया तो दलदल में फसे रहेंगे यहार से वह लिए धन गुर्णानक धन गुर्णानक नितनेम क्या है गुर्गोमिशिंग जी महाराज ने गुटके पर क्या लिखा होता है नेम लिखा होता है क्या लिखा होता है नितनेम जो नितनेम नहीं वो नितन क jestem लेंगünde थे दर्याएं, उस ने तक वो फिर्न उन्हजकेश उसके अच्वाएं पकड़ लृंड को किसे वो कैसे वग मोंखी हो तरफ में उन्हारसे बहुत था oni है सलाम जवाब दोवे करें मुंडो कुथा जाए जो सलाम भी करें और फिर सवाल भी करें ऐसा क्यों प्यार से वोलिया दन गुर्णानक वो कुछ नहीं लेके जा पाता है खाली रह जाता है को संजो गुर्णीं जी माराज कहते हैंता अम्रष मा आतमे छंगे कहा ओंगर जाता हुंडाः जाता है बाद में कहीं अम्रष लिया तो कहीं कोई भूल्ना हो जाए बदा अना शिंझ जी के भचन पलब बांद लोग्सिंद एं कहते हैंते हैं अम्र्ष ॉ क сч姐 कोई भूल्न हो जाए के देन ना चकने से बड़ी कोई भूली नहीं घार से वधन गुर में तो है रान होता हुँ जब किछी से कव न को जिड़ा पर अमरित नहीं चकाई हुआ को भी खख़े कहते हैं, मन साफ होना चाहिए, बहर से बोलिया धन गुरुनाने, मन साफ होना चाहिए, अमरिच चकने के क्या जिरोते हैं, बहुत पूछो उससे, गुर्गोविन सीन जी महाराज का मन महला था, कैसे कैसे सवाल करते हैं, गुर्गोविन सीन जी महाराज का मन महला था, जो उन और जब तक गुरू की बात नहीं मानेंगे इस मों की दलदल में फसरेंगे साथ संग जी चाहे कितने भी साथ संग अटेंड कर लो में गाकर चला जाओंगा आप सुनकर चले जाओगे मन बनाओ के नितनेम पका करना है नितनेम गुर्णानक की बाँ है प्यार से वह लिया दन गुर्णानक दन गुर्णानक दन गुर्णानक ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई जाते बिर्था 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 करो सब कोई किसी को दादा का नाम नहीं पता होता है किसी को दादा का पता भी हो पड़ दादा का तो किसी को भी नहीं पता होता है प्यार से बोलिये धन गुरु नानक अपने मन में विचार करके देख लो पड़ दादा का नाम पता है जिसका कुण बीतर है, जिसका बलड रिलेश्ङ है. जो उनके नाम नहीं हमें पता, किस भुलेकेई बेटे हैं के मितर हमें याद करेंगेT तुनियावी मितर है, बार-बार, गुरु और गुरोडु यह जो दुनियावी मितर है, यहां पर सवाल खड़ा होता है मित्तर ना बना नहीं पाच्छा कहते हैं मित्तर बना पर कैसे सर्विन किजिए ना कच्चर आज़त तोंड सचण संत पकेया ओए जिवन दे विछले ओए गुया ना जाई छो ओए जिवन दे विछले ओए मुया ना जाई छो वहर से बोलिये धन गुर नानक भाण गुर नानक भाण गुर नानक गुरु अरज़न देव जी मारा समझा रहे हैं मित्तर बना पर किसे नानक कच्चड आँसो तोड़ इन कच्चे मित्रों को छोड़ ढूंड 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 ऐसे मित्तर को कौन सज्जन संत पक्या प्यार से वलिये धन गुर नानक किसी मापूर्ष किसी नाम जपने वाले यहाँ पर मित्तर पता है गुर्मुक को मित्तर का है गुर्मुक को मित्तर का है उनके नाम सुन लिजिए, गुर्मुक, गुर्शिक, संत, फकीर, सादू, ब्रह्म ग्यानी, गुरू, प्यार से वोलिया, धन गुर्नानिक, गुरू को भी मित्र का है, गुर्मुक को भी मित्र का है, गुर्शिक को भी मित्र का है, और इन सब में कौमन क्या है? साजन बंदू सो मित्तर सो हर नाम हिर्दै दे अरदास के आखिर में क्या कहते हैं सेई प्यारे मेल जिना मिल्या तेरा नाम चित आवे जिससे मिलकर नाम चित आए जिससे मिलकर जिना दिसंदड़या दुर्मत वन्जे मित्तर साड़े सेई जिनको मिलकर मेरी दुरमत खतम हो जाती है, गुरमत आ जाती है, यहर से वल्य धन गुर नानिक, जिनने देखते ही गुरु याद आ जाए, जिनसे मिलकर, जिनके पास बैटकर, गुरु के प्रती शर्दा प्रेम बढ़ जाए, पाच्चा कहते हैं, ऐसे लोगों को अपना मित बना क्यों यह चेरों दुनियावी जो मित्तर हैं जने तु मित्तर समझी बैठाई यह जीते जीतरा साथ छोड़ जाएंगे पर अगर तुने किसी नाम जपने वालों को मित्तर बना लिया मरने के बाद भी तेरा साथ ने छोड़ेंगे यह जिए धन्गुर नानक और यह सच अगर तुने किसी संथ से दोस्ती कर ली वह मरने के बाद भी तर्गा में तेरी बापकड के रखेंगे बही यह मेरा मित्तर है यह से बोलिया धन्गुर नानक तुझे नर्कों के दक्के नहीं खाने देगा वो अगर किसी संथ से दोस्ती हो गई फिहर से वह लिया धन्गुर नानक धन्गुर नानक संथ कौन सफेद कपड़े पहनने वाले कुर्टे पिजामे पहनने वाले गेरियों पहनने वाले नहीं संथ किसी वेश-भूशा का नाम नहीं संथ अवस्था का नाम है जिना सास गिरा नविसरेetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetetet जनम साकी के घटना है गुर्णानक पाज़ा से सवाल किया था बाला जिने कि पाज़ा आप तो भेग के खिलाफ हो आप भेग के खिलाफ हो पर जब आप अब आप जब जा रहे हो अधरायक marginal कर लिया यहां पर मंहाँ आपने भेग दारन के जाड़ा दिया है प्यार से वह लिए बंदें दान गुरुनानक, यह सुनते ही नहीं यह सुनते ही नहीं जब तक कर संचों मैं इयाँ जीन टीसट पैंट मेठाँ लोग टूरी कई घ्र्टली सेे यह ड्नानक फुट अधे गुग जये यह तो इनको तो कुछ नहीं यहता हो गा hade लोख पेचे हैं, हम पहले देखते हैं, कि दिखता क्या है, प्यार से वह लिया, धन गुरुणाने, पर बाण ही कहती है, कि संत अवस्था का नाम है, अवस्था, वो किसी की भी हो सकती है, जो अमिर्तवेले उटके नाम जपेगा, जो गुरुणाने के बता हुए दिश्टांतों प चल पड़ा है कि कि गुर्यनानक मेरकरे तोर्श और शुर। थोड़ी सिर्थ टूढ़ी ऊच्यूट जाएं हॽेसे विए दन गुर्णारक सारी विए दन गुर्णारक कि दन गुर्णार का राण गुर्णार काता है प्र电क Nada Đ allora the just a यह ए जले आखिए आन चल सजण सी नाल में चल दे अनाल चलन जित्थे लेखा मंगिये जित्थे लेखा मंगिये तिथे खड़े दिसन तिथे खड़े दिसन ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई एक बार दास एक बार सारी संगत मिलके हाजिरे लगाओ हाजिरे लगवाओ किसी ने सवाल किया था कि गुर्णानक की आवाद सुनने हैं बाबा नंसिंजी संगत सिक पूछा करते थे गुर्णानक की आवाद सुनने हैं और वैसे जब संगत मिलके गाती है ने साथ संगत जी आप आजमा के देख लो अभी की अभी बात है सोचना क्या इसमें एक बार दास एक बार सारी संगत ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई जाते बिरता कोई न होए मीत करो सब कोई जाते बिरता जाते बिरता कोई न होए मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई हाँ ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई क्या शे बोले धर गुर्णानक धन गुर्णानक धन गुर्णानक मितरता कैसे हो मितरता का उधारन दिया है यह आपर आपके यहां पास में ही शोलापूर के पास में ही बारसी जगह है बारसी पहर से वोलिय धन गुर्णानक लोगों को पता होगा यहां पर ऐसा एक स्थाने जहां पर दाशने दर्शन किये जहां पर भगत नाम देवजी और भगत तिरलोचन जी मित्तरता क्या कर सकती है अगर किसी संत की मित्तरता हो जाए नाम जपने वाले की मित्तरता हो जाए इंपॉसिबल चीज पॉसिबल हो जाती है जन्मों को तप करके हासिल करने है जिस चीज को पता नहीं वो हो गया ना हो फिर भी पर अगर किसी संत की मितरता नाम जपने वाले की हो जाए मितरता वो ततक्षण में वो चीज प्राप्त हो सकती है प्यार से वह लिए धन गुर्णान करना पूर इसका उधारण है बगत ना लोचन जी से सवाल पुछा करते थे क्योंकि भगत नाम जी को प्राप्ती हो चुकी है मैं लोचन जी को नहीं होए बहूर एधान गुर्णान बहुत नावस्जी बहुत धनवान बताए गये हैं इतिअसमें बहुत धनवान थे और बगत नामदेव जी सबको बताई है प्यार से वोलिय धन गुर्णानक पर मित्तर ता क्योंकि वो पहुंच चुके थे बगत तिर्लोचन जी ने बगत नामदेव जी से मित्तर तक की अत के अमीर आदमे ने अत के गरीब आदमी से मित्तर तक किस लालच में क्योंकि ये पहुंच चुका है अब इस बात को भाई गुर्दाश जी अपनी वारों में दर्ज करते हैं इस गटना को सर्वन कीजी एक-एक पंक्ति को सर्वन कीजी मित्तरता करती क्या है नाम जपने वालों के मित्तरता तर्षन वेक्षन नाम देव पलके उठ तिर लोचन आवे क्या लिखा है तर्षन देखन नाम देव पलके उठ तिर लोचन आवे नाम देव जी के दर्शन करने लिए तिलोचन जी आते हैं कब भल के उठ अमिर्टवेले रात को नहीं शाम को दुपहर को नहीं भल के उठ अमिर्टवेले उठके जाते हैं इसका मतलब नाम देव जी अमिर्टवेले उठते थे भगत इलोचं जी अमिर तवेला उड़ते थे . जिन्हों ने सकता है कई है आज में लोग आज के जमानें There यह जब OR और तबी नाम जोप運 कम ölुती दुकान है रात को चली जै करें ज बैठो के लिदन या एपनी मत इसे कहते हैं आपनी मत एक होती है अपनी मत एक मात होती है जब मत जब पाबाद रेकिन का मतलब क्या Meeting जब माथा टेकते हैं अंदर से पुकार निकले पाच्छा अपनी मत दे दे मेरी गुरमत ले ले मेरी दुरमत ले गुरमत दे दे मेरे भीतर जो दुरमत किसे कहते हैं शराबियों के पास होती है खेवालों के पास उंके पत्य उत्त कीव लिए उनके पास कई तर्क ओते हैं आप मास खाने के लिए शराब पिरने के लिए इस ही कहती है दूर मत कि तर्क करना बानी साफ कर दूरी के शराब नहीं पिनी है उतर पीते मत दूर हुए बरल पय विचाए अपना प्राया न पशान ही खस्मों तके खाए मत पी शराब पर शराबी अपने तर्क देती हैं जब समुंदर का मन्थन हुआ था चौदा रतनों में से एक शराब निकली थी त्यार से बोली अधन गुरुनानक उनके अपने तर्क होत पहले पुरुड़ा फल भी पच्छा रात पिछली रात में फल मिलेगा पिछली रात चौथा पह रात का तीन चे छे पहर जे वोली अधन गुरुनानक पर हम अपने तर्क देती हैं जब ही उठे तभी आमिर्त विला जब तक अपने तर्क देंगे कुछ हासिल नहीं होगा जब तक दुर्मत है एक बात मेरी मानलो जो खाते और पीते हैं अगर नहीं रा जाता है न पीए भी न खाय भी न गुरुबानी को मत किंतु पुरंत करो यह कह दो के मुझे नहीं रा जाता मेरी जबान का सवाद है कोई कहें कि मास खाना चोड़ दो अब नहीं छूट रहा तो को अर्दास को मुझे नहीं चूटता मुझे पता है गलत है यह कहना गुरु की नजरों में उठ जाओगे बख्ष देगा पर कोई यह कह कह के गुरु गुरुमें इस ही माराज काते थे अपनी तरफ से तर्क दे वो तो उच्छे तो नर्कों में भी जगानी मिलेगी प तिने परमाने पूरा प्रकरण ही अलग है यहार से वह लिए दन गुरुनानक दन गुरुमेहर करें गुरुमेहर करें बात बीच में आ गई पल के उठ त्रिलोचन आवे है भगत नामदेव जी और भगत त्रिलोचन जी और भगत नामदेव जी तो नामदेव जी बताते हैं कि कल भगवान मिले थे क्योंकि भगत नामदेव को बार भगवान के जब बहुद एवस्तां कि उनके और इसया धुरुमेहर कि और यह सारे दर्शनों का प्रसंग श्री के बारे में है यार्जे वोलिए धन्गुर नख शुकर एक श्री गुवूरू ग्रंच यह में सब दर्ज हो गया ने तो आज के लोग कहते है कह सा हुआ ही नहीं क्या उड़े व्लिए धन्गुरू नानक पर्तक दर्शन होते हैं यह कई लोग कहते हैं लोग ते भगवान देखनी की माराज के आखरी बचन क्या थे अग्या पई अकाल की तभे चलायो पंत सबसिखन को होकम है गुरु माने गरंत गुरु गुरंत जी माने ओ क्या था क्या था क्या माने ओ गुर शबद क्या का था शबद गुरु परगट गुरां की दे दे किसे कहते है शरीर को गुरु गुरं प्पर शेवा डे जानकर करने पड़ेगी हुगर करने के क्या जुर रख adversary यह हे तब तो चॉर सब पर रहे हैं थार्सविया दान गुर अपना की दे हैं खर समय सेवा करो देज्सा नै अदसे है यह दंग लाहो ओ आंग मुठ बाबा नंचीन जी कहते ते, जिस करते कर रुमाला साभ हो, मन में फिलिंग लाओ के यही कपड़े की पोशाग पेंगर गुर्नानक पाथचा बैठे लेखे ले आग गुषाग पाथचा बैठे हैं लेखे वोलिया दन गुर्नानक यह पयार वालों कि बाते हैं प्रेम बालों मिले थे, ऐसे दर्शन होए, ऐसे बाते हो, तिलोचन जी के मन्में भी बार बार सुनकर प्यास जागती है, कि बगवान कैसे दिखते होंगे, मुझे भी दर्शन होंगे कभी, प्यार से ओलिया, धन गुरु नान, धन गुरु नान, भागत करन, मिल दोई जड़े, नाम देओ, और चलत शनाव है, फिर आगे क्या कहते हैं, अब तिलोचन जी एक दिन कहते हैं, मितर है ना नाग देव जी, मितर से कहते हैं, मेरी भी कर बेनती, मेरी भी कर बेनती, दर्शन देखा, जेति सिपावे, ठाकुर जी ने पुछियो, दर्शन किवे तिलोचन पावे, प्यार सिवह लिया, धन गुरु ना, भागत तिलोचन जी ने हाथ जोड़ दिये, नाम देओ, ये मेरे मितर है नाम देओ, कि मुझे भी कभी भगवान के दर्शन हो सकते हैं, ठाकुर को कहना, आप तो रोज मिलते हो, कि मुझे भी दर्शन देदे, प्यार सिवह लिया, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, मितर से हम कुछ भी कह सकते हैं, कुछ भी मांग सकते हैं, किसे मित्तर ताखूद और ये तो सच्चे मित्तर भगत नाम देव जी पहर से वहलिया धन गुर नानक तिलोचन जी कहते है नाम देव जी से कि मेरी भी कर बेंती मेरी बेंती का ठाक उर से के मुझे भी दर्शन दे दे और अगले दिन जब नाम देव जी भगवान को मिलते हैं आम देव जी तो बेंती करते हैं पाचा क्योंकि नाम देव जी भगवान को परशाद किलाते थे रोच अपने हाथों से बना कर प्यार से वहलिया धन गुर नानक धन गुर नानक और फिर फिर तुम्हादे थे थे लिप्टार में से नहीं भगत दोसे प्रगत हूँ थे डहन प्ततर् में से नहीं प्रगटूर थे दhannya की भावना में से प्रगटूई में से नहीं जद हूझी ओल्गादantonाब। तो नामदेव जी थाकुर से कहते हैं, ए थाकुर, मेरा मित्तर है तिरलोचन, उसे भी दर्शन दे दे दे, और उसने पूछा है कि क्या भेटा रखू में आगे, जिससे आप मुझे दर्शन देंगे, तो भगवान ने क्या कहा, सर्वन कीजिए, ख़सके ठाकुर बोलिया, वारा भाई गुर्दास जी, ये मैं नहीं लिखके लाया हूँ, ये मैं नहीं लिकि वए नहीं है, भाई साब भाई गुर्दास जी, जनकी वारों को कुण्जी का खिताब दिया है, पहले भाई गुर्दाश जी की वारों को अगर शिर्गुरु गुर्दाश जी की वारों को समझना है पहले भाई गुर्दाश जी की वारों को समझना पड़ेगा पहले भाई गुर्दाश जी की वारों को समझना पड़ेगा हस कैठा कुर बोले आ, नाम देव नो कह समझावे, हत नावे पेट शो, तुस कर लो चन मैं मुहलावे है इक बात लखे है है ओक ठाकुर बोले है यह यह ताकुर बात लिखेạo 것이 लिए द्र्शन का रहा सब्सक्रवा härओे कंई है najle कि अगर इतने पार्ट करने से वह मिल गया ऐसा हो गया तो फिर तो इसकी कीमत हो गई वह उसकी तो कोई कीमत नहीं प्यार से वह लिए दन गुर्णान फिर यह पार्ट करने क्यों है नाम जपना क्यों है ताकि उसे तरस आ जाए एक आदमी रोड पर मजदूरी कर रहा हो आप अंदर एसी में बैठी हो उसे देखकर दे पूरा दिन देखते रोगे आपको तरस आ जाएगा जब अमिर्ट विले उठेंगे नाम जपनेंगे भक्ति करेंगे वह आपको मेनत करते देखेगा उसे तरस आ जाएगा उसे मिलाए अजय दन कुरनानक बाहा हतना आवए पेट सो तुस तिरलोचन महमूलाएए तक अवस्वक्ति कर दोगा जब मेरा मन मानेगा जब मेरा मन मानेगा तर थार से वह एफ अड़िया दन गुरनानक तर हमें लगए कर दाएगा कर दोगे ज़ना चाहिए जब लिग अगली देश नामदेव जी ने बताई तो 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 वकर तिलोचन जी रो रहे हैं, चरणों पर गिड़े हुए है नामदेव जी ठाकुर को बेंते करें पाच्छाब ठीक है तीक है अबेटा से नहीं बसमे याता मेरे कहने पर आजा प्यार से बहली है अधन गुर्णाने कर नामदेव ती लोचन की अवस्थान नहीं है उसकी इ प्रभगत नामदेव जी कहते है ठाकुर से, है ठाकुर, मेरे लिए, ये मेरा मिट्टर है, ये पूरा लिखा हो एसाधसंकरची, कि मेरा मित्टर है, मेरे लिए, तु इसे दर्शन दे दे, प्यार से वोले दन गुर नानक, तो ठाकुर जी क्या कहते हैं? सर्वन कीजिए प्यार सिवोलिय धन्गुर्णान, थाकुर कहने लगे, मैं हर काम कर सकता हूं, हर काम, पर एक काम मुझसे कभी नहीं हो पाया, कि अपनी भगत की बात को टाल दो, प्यार सिवोलिय धन्गुर्णान, धन्गुर्णान, ना तिरलोचन की अवस्था है, ना तिरलोचन के पास व और एक इतिहासी गटना है बगत तिलोचन जी को बगवान ने परतक दर्शन दिये केवल नाम दिव जी के कहने पर पर क्यों आखिर में बाई गुर्दार जी लिखते हैं होई विचोला आन मिलावे आपको परदान मंत्री से मिलना है मिलके दिखाओ जब तक कोई आपका सही लिंक नहीं है दिखाओ जरृ दयान गुर्नान है करता हम करें दॉट जी लिंक ही मलसकी करब जहाएं कि दुछा दिया तो रभु के परतक दर्शन भी हो जाएंगे प्यार से वो लिए धन गुरुनानक धन गुरुनानक धन गुरुनानक ऐसा मीत करो सब को एं मीत करो सब को एं ऐसा मीत करो सब को एं मीत करो सब को एं जाते बिर था कोव नहो एं मीत करो सब को एं जाते बिर था कोई नहो एं मीत करो सब को एं मीत करो सब को सब को प्यास से बोलिये धन गुरुनानक अब थोड़ा सा दूसरा पहलू ले ले इस बात का अब यह विशेश बात है हम बात कर रहे हैं मितर कैसा हो पाठसा समझारें के गुरुनानक को मितर बनाले प्यास سब कर अधन गृँनानक अब जो बात है बहुत सुनने वाली है हम चाहते हैं हमारे मितर ऐता हो जो दुख में हमारा साथ नहीं छोड़े पर जो बात हम अपने मित्र से अपेक्षा करते हैं क्या मित्र हमसे अपेक्षा नहीं करेगा वो बात की बड़ी ध्यान से समझना जब हम गिने कुछ और अपनी आपको गिंती में गिंती करें तो मुर्खता ही होगे ना पांच लोग खड़े हो गिनने वाला बोले चार है अपने आपको गिने ही ना मुर्खता ही है हम कहने के मित्र ऐसा हो जो दुख में मारा साथ ने बाते हैं पर क्या हम साथ ने बाते हैं पांच लोग खड़े हो गिनने वाला बोले चार हैं अपने आपको गिने ही ना मुर्ख साथ आ gider we Chahad siblings से अपने मित्तर बनाएं हम यही ही चाहते है गुर्णान के मित्तर बन जाए गुर्णान के मित्तर बन जाएं शुर्टज्दर जाएं अ महाराद भगत कबीर जी यही समझा रहे हैं कि गुरू को मित्तर बन ले जो यहाँ भी तरह साथ दे, वहाँ भी साथ दे, पर गुरु भी तो हमसे कोई अपेक्षा रखता है, हम चाहते हैं दुख में वो हमारे साथ खड़ा रहे हैं, तो क्या वो नहीं चाहेगा कि दुख में ये भी खड़ा रहे हैं, प्यार्जे वोलिय धन गुर्नानक, जब हमा पर कमाल की बात है, गुरु अर्जेंदेजी माराई शबद में समझा रहे हैं, सर्वन कीजिए ध्यान से साथ संकत जी, ये शबद जो पढ़ रहे हैं हम अपने लोब को की नो मीत, सगल मनोरत मुकत पद दीत अपने लोब को की नो मीत, सगल मनोरत मुकत पद दीत अपने लोब को की नो मीत, कहां से सुनना, गुरु नानक जानता है, कि हमने उसे मितर बनाया है अपने लोब के कारण, त्यार्जे बोलिया धन गुरु नानक, सारे बोलिया धन गुरु नानक अपने आप से पूछ कर देखें यहां पर क्यों बैटी हैं किसी ने कहा होगा चलो कुछ मिलेगा तकलीफ है दूर हो जाएगी दुख है दूर हो जाएगा दंदा चल जाएगा संगतने बैटेंगे हम हर आदमी यहाँ किसी लालच में बैठा है, दस रूब जोलग में डाले है, तो हजार की इच्छा है, लाख की इच्छा है, पहर से वह लिया, धन-गुर्णानक, धन-गुर्णानक, घुर्णानक हमें पता चल जाना है कि हमारा मित्तर लोब है, मतलब ही है हम उसे वक्तरता तोड़ देंगे गुरुनानक जानता है कि हम लोब की वज़े से उसे अपना मित्तर बना रहे हैं अपने लोब को की नो मीत हमने लोब के वसमें होके कि हमें कुछ मिलेगा इस लालच में उसे अपना मित्तर बनाया है गुरु अरजंदी जी जानता है ऐसे को मित्तर बनाओ बात को समझो वो जानता है कि हम लोब वस यहां बैटे हैं कुछ ना कुछ मिलने की उमीद में नहीं मिलेगा तूट जाएंगे फिर भी वो देता है गुर्णानक प्यार से वह लिए धन गुर्णानक धन गुर्णानक अपने लोब को की नो जानते बिड़ था कोई नहों ऐसे गुर्णानक को अपना मित्तर बना ले जिसके दर से कोई खाली वापिस नहीं जाता तिहार से वह लिए धन गुर्णानक अगे सर्वन कीजिए अपने सुआयर देले तारया दूख दरद रोग सागल बिदारया अपनिसुआयरे तारया दूख दरद रोग सागल बिदारया देखना एक कोठो कुछ मिलेगा हैं ताफै ता रिदेले शव impacting सवारतु के लिए हमने उसे अपने हिर्दे में बिटाया हम हम गुर्णान को अपने हिर्दे में अपने घुरू को अपने हिर्दे में क्यों बिठाते हैं कि कुछ fez नानिक before that संगत में 70-80 शाल के बच्चे देखें बच्चे क्यों बच्चा स्कूल में निजाता तो क्या कहते हैं चॉकलेट मिलेगी प्यार जब लिया दन गुर्णानक चॉकलेट में इस्कूल चला जा हम भी बच्चे हैं आज भी संग में जातनी कहते हैं कि अमिर तो उठो क्या कर देम हमें एक चोटा पर्टा स्कूल जाने के आई क्या मिलर बुड़े कहते हैं अमिर दल्य उठने के लिए जाओ साथ संग में चलो तो क्या मिलेगा सिया और जी दन गुर्णानक जानत हैं हुम स्व शारत के लिए यक हम तहरानी पता चल जाने हमारे मित्तर सौरत शार् दूख दर्द रोग सगल विदारिया गुर्णानक फिर भी हमारे सारे दुख दर्द रोग दूर करता है पिहार से वोलिया धन गुर्णानक ऐसा अमीत करो सब को ए गुरु अरजेंदी जी महराज कहते है दुन्यावी मित्रों को छोड़ गुर्णानक को अपना मित्तर बना तू स्वार्ती है तू लाल्ची है हम स्वार्ती है हम लाल्ची है फिर भी गुर्णानक हमारी मित्तर अपने निभाएगा पिहार से वह लिया धन गुर्णानक रसना गीधी बोलत नाम पूरन होई सगले काम रसना गीधी गीधी का बाव होता है आदत जिस रसना को जिस सब्सक्राइब कना है लिए हुसके मला मूल मंतर चली से तुछाइब तुमित काम के सब्सक्राइब धन्वर नांक क्यों आदत पढ़ जा इस रसना कोई क्यों कि बानी कहती है जिस जवान को उसका नाम नीन की आदित पढ़ जाए रसना गीधी बोलत राम पूरन होई सगले काम वो इंसान मन में सोचेगा बाद में उसके काम पहले पूरे हो जाते हैं यह बाणी की ताकत है साथ सगर्ज चालीस माला मूल मंतर का अमिर्तवले उठके नेम बना कर देखो एक बार करके देखो हट से आप सोचो के बाद में नौ निदी अठारा सिदी क्या होती हैं आप जो सोचो आपके सोचते ही वो सब होना शुरू हो जाता है शक्तियां काम करने लग जाती है गुर्णानक की प्य अर्जी बोलिये धन गुर्णानक धन गुर्णानक सारे बोलिये धन गुर्णानक इतनी संकत बैठी है धन गुर्णानक धन गुर्णानक धन गुर्णानक ऐसा मीत करो गुर्णानक को मित्तर बना लो चाहे हम स्वार्ती हैं चाहे लाल्ची है वो हमारा साथ नहीं छोड़े कल के नहीं करम बिचार है दीन दयाल दयानि दोखन देखते हैं पर देत नहार है वो देख रहा है कि हम गुना कर रहे हैं पर देने से नहीं हटता है प्यार से वहली अधन गुर्णानक हम किसी को गुना करते देख लें नफरत हो जाती है उससे उसकी शकल नहीं देखेंगे उ जानक कच्चड़यां सो तोड, टूंड सजन, संत पक्केयां, ओए जिवन्दे विछड़े, ओए मुया ना जाए छोड़। ऐसा मीत करो सब को ए, मीत करो सब को ए, ऐसा मीत करो सब को ए, मीत करो सब को ए, जाते बिर्था कोई न हो ए, मीत करो सब को ए, जाते बिर्था कोई न हो ए, मीत करो सब को ए, ऐसा मीत करो सब को ए, मीत करो सब को ए, ऐसा मीत करो सब को ए, मीत करो सब को ए, प्यार शिबुल यद्धान गुरु नानत देखें समय तो बहुत हो चुका है पर अगर संगत प्यार दे सारे हाथ खड़े करके कहें कि नहीं उठेंगे जकारा बुलाएं तो दास आगे बढ़ाएं अगरा अगरा प्यार शिबुल ने मुझे एक गहनटे से यादा एसे बैठने के नहीं किया एढ़ाएं तो चोटी-बोटी बाती है पर संगत का इतना प्यार दे के मेरा भी उतने का दिल नहीं करता है प्रोग्राम के लिए लाखोर रुपए खर्च हुए तो मेरी कोशिश होती जितने देर बैठा जा सके ताकि किसी को कुछ मिल जाए प्रोग्वान को अपना मित्तर बना लिया उससे प्रेम पैदा कर लिया अग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रोग्रो जनेक वीड़ार्ट जर careless विली अगर वह से अपांच भानियों के अगर वह करता है ग्रुटाइब आया बाइन जैसे जनेक राजा का कितना नाम् SEN ऩारी और देखा नाव है न वॐस न है घरिया से ल्ट्र जी भार्ट 2008 m क्योंकि राजा जब राजा एक ताकत होती है साथ संगत जी राजा एक वो अदा होता है कि जो चाहिए इंसान कर ले और बानिक कहती है कि जिसके पस ताकत आ जाए वो गलत काम ही करता है कोई विरला होता है राज में जोग कमा जाए त्यार से वलिय धन गुर्नानक वरना तप तप करके राज मांगता है इंसान राज से फिर नरग तप राज राज नरग पर तपसे राज और राज में जोग कवाना कोई विरला होता है उन विरलों में गिंती आती है राजा अम्भीक की त्यार से वली अधन गुर्नानक बाइग laygo doubt R graci अपनी खीड़ियाद हूनु नानक विश्ण भगवान का भगत था वह राजा अमडेग आदी रात को बैठ कर नाम जबता था तो विश्ण भगवान उसके प्थर बन गई तो वालियाद हूनु नानक सादू संतो की सेवा करता था तो एक समा आया साथ संक जीए उसका आईए साथ साथ में पंक्तिया सर्में कर ले ताकि समझ में आ जाए बाई गुर्दाज जी अंबरी इग मोह वर्त है रात पई रात पई रात पई रात पई तुर बसा आया रात पई दुरवा साया पीडा उस उपारिणा ओ उठना वन नदी सिधाया राजा अम्बरिक राजा अम्बरिक का नेम था कि वो एका दशी का वरत रखा करता था बात को जब ध्यान से जहां पर संबज ले चोटी चोटी बाते बीच में आती ये वरत नेम पूजा यग हों गुरुबानी कहते है इनका फल है इनका फल था त्रेते जुग में जार से वो ये अधान गुरुनान है ये कल जुग है कल जुग में केवल नाम केवल नाम यह सब त्रेते जुग में द्वापर में इन सब चीजों का फल था पर जिसका जो धर्म है उसे मानने की छोट है जो जिस धर्म को माने उसे परवान है गुरु महाराज ने वरत रखने को सक्त मनाही की है प्यार से वोलिया दन गुरु नानक यह घटना है त्रेते युकी राजा अंबरीक वरत रखता था एक अधशी का और उसका उसका नियम था कि वरत तोड़ता जब था ना किसी संत मापुर्स के हाथ से कुछ गिराइन करके प्यार से वोलिया दन गुरु नानक था बहुप परशाद गिराइन करके वरत तोड़ता था एक अधशी का वरत रखाये राजा ने सारे नगर को बुलाए गया राजा जी वरत तोड़ेंगे वह सब बैठकर परशाद खाएंगे मापुर सारे बुलाए गए उस वक्त अच चले जाए लोग डर जाते थे वह लिया दन गुरु नानक क्योंकि हम इतने कुरोधी सभाव के कि शराप उनके रसना पर रखा रहता था कोई गल्ती करे कोई उसे शराप दे दे थे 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 वह लिया दन गुरु नानक सारी खलकत डरती थी दुरवाशा रिशी से अचानक वह आ गए पर यह इंबरीक उन्हें देखकर नाराज नहीं हुआ घमराया नहीं परसन हुआ कि इतने बड़े रिश्यों में रिश्य गिने जाते थे वह कमाई याथ के थी पर कमाल के बात है साथ संगर जी एक बात छोटी सी यहां पर समझा दे दास क्योंकि बहुत जरूर पर देखकर रहे हैं आप कहते हो कि भगवान को अर्दास करते हैं कि इसका सत्या नाश हो जाए प्यार से वो लिए धन गुर्ण आने निकलता है आप किसी को कह देते हो कि तेरा ऐसा होगा, एक बात याद रखना है, ऐसा कहना बड़ा असान है, पर ऐसा कहने से सामने वाले पेर हो भी जाहे, आपका कुछ नहीं रहने वाला, प्यार से बोलिया धन गुरुनान, धन गुरुनान, जो भी आपने चोटे मोटे पुर्नी कत्र अगर आप दूसरे को जब बड़ासीश देते हो, वो सब उसमें खर्च हो जाते है, बात को समझना, किसी को कुछ कड़वे लवज कहने से पहले हजार बार सोच लिया करो, एक दो बार, दस बार नहीं दास कह रहा है, हजार बार, एक तो हमारी कमाई है नहीं, ओपर से बड दन गुर नानक करो, पर कई लोग संतों की आसीश से डरते हैं, बड़ासीश से डरती हैं, बड़ी धान से समझना है इस बाद, बाबा नन सिंजी के बचन, कि संत से घवराया मत करो, क्योंकि पूरन संत होगा, तो शराप देगा ही नहीं, अधूरा होगा तो उसका लगेगा नहीं, प्यार से बोलीय धन गुरनानक, धन गुरनानक, कहते थे महा पुर्षों की संगत करो, शराप से मड़ दरो, उनके संगत, पर दूसरी बात, कहते थे डरो तो किसी गरीब की बद्दुआ से, नाजाज करते वक्ते डरो, जब तुम किसी के साथ, किसी गरीब के साथ, नाजाज करते हो, जो तुमारा कुछ बिगार नहीं सकता, जब वो रोदेता था है न, बाबा अनन सिंजी बचन किया करते पचन लिखे हुए उनके कि गरीब को मत सदा वो रो देगा गरीब को मत सदा वो रो देगा सुल लेगा उसका खुदा तू जड से खो देगा यार से बोली अधन गुरुनानक डरो किसी गरीब की बद्दुआ से जब उसे बे मतलब आप किसी को परिशान करते हैं, किसी गरीब को, जिसका बस नहीं चलता आपके उपर, वो कुछ करने ही सकता, बदला नहीं ले सकता, जब उसके हिर्दे से पुकार निकलती है, बरबाद करके रख देती हैं, बढ़ो बढ़ो को, प्यार से वो लिया धन दिर्वाशारीजी आया, राजा अमरीक उन्हें उनके चरन धोय, उनकी सेवा की, फूलों की वरखा की, जो बाव भगत हो सकती, ज्यादा से ज्यादा की, दिर्वाशारीजी अंकार से बढ़े हुआ, खुश हो रहे हैं, अब रत तोडने का जब समय आया, राजा अमरीक व पार्ना ओ उठ नावन नदी सिधाया, चरन अदकलय पोखेया, ओ सराप देवनन नोताया, पहर से बहली अधन गुर्णान अमरीक जी कहने लगे के, हे दुरवाशारीजी आप इशनान करने जारे हैं नदी पर समय सिर वापस आजाना, हाज जोड कर बेंती हैं, क्योंकि वो एक समय होता है, जो वरत रखते से उसे तोडने का समय होता है, अगर वो समय निकल जाए तो एका दशी के जिगा दूसरी दशा आजाती है, पहर से वोलिय अधन गुर्णान, और राजा अमरीक अपने इस नियम में बड़ा पका था, धरम का पका था, कि अगर ये समय निकल में एक ख्याल आया, दुर्वाशरी, कहने लगे, आज मजा आएगा, ध्यान देना है, रिशी, पर सोच क्या है, दुर्वाशारी में सोचते है, अगर मैं लेट गया, मैं आज लेट जाता हूँ, इस नान करके ठामे सिर नहीं जाता हूँ, वो दशा खतम हो जाए, अगर तो इसने वो वरत तोड़ दिया, तो मैं जाकर शराब दे दूँगा, मेरे आने से पहले कैसे तोड़ दिया, वो जो शराब देने का मौका मिल जाएगा, और अगर इसन सारी रिशी मुने दूसरे भी खड़े हैं, समा निकलते जा रहे हैं, सब रिशी कहने लगे, आप वरत तोड़ दो, वो लेट हो गए है, दुरवाशा रिशी बहुत समा लगाएंगे, नहीं आये हैं, आप वरत तोड़ दो, अपका धरम जाए जाएगा, सब रिशी के कहने पर समा निकलता देखकर, राजा अमरीक ने अपना वरत तोड़ दिया, दूसरे किसी रिशी से परशाद लेकर, प्रहर से वो लिये धन गुर नानक, और अब वो आए, और आने लगे का, राजा ना, मैं तुझे अपने हाथों से परशाद देता हूँ, तो राजा कहें ले अब रिशी दुरवाशा करोध में लाल, आत के करोध, भाना मिल गया शराप देने का, कहने लेगे राजान तूने मेरी निरादरी किया, मैं रिशी ओं में रिशी दुरवाशा रिशी, तूने मेरा इंतजार नहीं किया, मैं तुझे ऐसा शराप देने जा रहा हूँ, तू लाहत मेलिया शराब देने के लिए पर क्या हुआ दोस्ती किस्से की थी विश्नु भगवान से प्यार से वोलिया धन गुर नानक राजा अमरीक यह बात याद रखना साथ सकते यह जो अमरी तविला है ना जो अमरी तविला उटके बंदगी करते हैं नितनेम संभालते हैं कई भारना हमें नहीं पता होता हमारे पास क्या क्या आ चुका है प्यार से वोलिया धन गुर नानक हमें नहीं पता होता दर्श शक्तिया हमारी रक्षा कर रही होती है हमारे काम अपने अब कैसे हो रहे होती है इसको छोटा मत समझना जिसका अमिर तवेले का नितनेम पक्का बाबा नंसिंजी के बचन जिसका नितनेम पक्का ऐसा एक गुर्ची के एक महले में हो उस महले में किसी के घर में पूरे महले में किसी के घर में बुरी आत्मा नहीं आ सकती तिहार से बोलिया धन गुर्णानक नितनेम की इतनी महांता है कोई पक्का नितनेमी हो पक्का नितनेमी बचन करते थे यह जो ब्रावन है यह जो बड़े-बड़े अपरादी यह अब तक इतनी देर तक क्यों टिके रहते हैं क्योंकि इनके पीज़ अरंग्जेब इतने लोगों से लड़ा शिवा जी महाराज से गुर्गोमिन से कितनों से लड़ाओ आखिर तक कायम रहा इतनी देर तक क्यों क्योंकि उसका नितने बड़ा पक्का था पांच वक्त का नमाजी था औरंग्जेब का अगर आप हिस्ट्री पड़ो ना गुर्गोमिन महाराज ने जफर जाम नामे में लिखी है औरंग्जेब तेरे में इतने गुण औरंग्जेब एक ऐसा शाहिंचा हुआ है जिसने कभी भी अपनी प्रजा के पैसे में से एक पैसा नहीं खाया तोपिया सिता था वो तोपिया सीकर वेचता था जितना दन मिलता था उससे ज दन गुर नानक दन गुरु नानक नितनेम की बहुत तकत होती है जिसका नितनेम पका उसकी हजार गलतिया हो जाए उसे सजा नहीं मिलती पर कहते थे बाबा नंसिंजे ऐसा आदमे उसे दिन से डरे जी दिन छोटेगा क्योंकि जी दिन छोटा एक धन सर पे आ जाएगा सब कुछiyor के नितनЕम की ताकत को सही जगह पे इस्तवाल करो किसी का बुरा करने में नहीं और विच्छ पर विश्न बगवान जी कैसे देख पते मित्तर बनाया था अमरीक नहीं और अमरीक को पता तक नहीं प्यार्जे बोलिया धन गुर्णानक क्या हुआ बाई गुर्दाश जी कहते है चक्र सुधर्शन काल रूप होए पीहावल गरब गवाया बामन पनाजियों ले रख नहन देव सबाया प्यार से वो लिए धन गुर्णानक क्या है जैसे ही दुर्वाशा रिशी ने शराप देने के लिए जल हाथ में लिया वहाँ से शुदर्शन चक्र चल पड़ा सुदर्शन चक्र दुर्वाशा रिष्य के ना कर खड़ा हो गया। जहां दुर्वाशा जा रहा है, सुदर्शन पीछे पीछे जा रहा है। सारे राजे, सारी गतने भी लोग ह Gins деिऊे धुर भीource के घंग है। कि जह क्या हो रहा हैं? अबरीग भी हाथ जोड कर खड़ा है, कि दुरवाशा शराफ दे के भसम करने ही वाला है, शुदर्शन चकरा के खड़ा हो गया साव नहीं, अब इसमें लिखा है कि दुरवाशा सारे देवताओं के पास भागा, हर देवता के पास गया, के मेरी रक्षा करो इस सुदर्शन से, प्यार से वलिय अदन गुर्णानक, सब ने हाथ खड़े कर दिये, इंद्र लोक, सिव लोक, तज, ब्रह्म लोक, बैकुंठ तजाया, देवतिया पगवान सुन, सिख दे, समना समझाया, समने समझाया, अगर तो इस सुदर्शन से बचना चाहता है, हमारी ताकत नहीं इस से रोक दे, अगर बचना चाहता है, तो एक ही तरीका है, तुने भगत और उसकी भगती की, परिक्षा लिए है, तुने भगत और उसकी परिक्षा, भगती की निरादरी की है, तुने भगत की, विश्ण भगवान के भगत की निरादरी किये, उसकी भगती की निरादरी किये तुने, जाके अमरीक के पाउँ पढ़ जा, अमरीक राजा के पाउँ पढ़ जा, अगर वो कहेगा सुदर्शन डुक जा, तो सरदर्शन डुक जाएगा, वर्नक कोई नहीं र आपता था राजा अमरीक, यह डिटेल में लिखा हुआ है साथ संकर्च, यह बार बार दास इसलिए कह रहा है कि किसी का अमरतवेला बन जाए, बन जाए, जहां भी जाता है, मकसद एक ही है, एक ही, दूसरा कुछ नहीं, कि अमरतवेला बन जाए, इतने कीमती दाथ हम से खो इसलिए सिख्य भी खो गई है, इसलिए खो गई है, जो लोग अमरित चक्के आजाते हैं, पर अमरतवेला नहीं संबालते हैं, अमरतवेला नहीं पड़ते हैं, कुछ दिनों बादी किरपान टंगी होती है अकेली पर, और जो लोग अमरतवेला संबालते हैं, उनके अंदर कार कैसे टिकेंगे टिहार से बोलिया दन गुरुनानक दन गुरुनानक दन गुरुनानक मित्तरता की थी स्वर्वन कीजिए आए पयाशर नागती मारीदा अंबरीक चुडाया पगद्वचल जग बीर्द सदाया की तो अब दुर्वाशा अलिशी जिसके चरन अराजा अम्रीक ने दोय थे सद्कार किया था वो दुर्रवाशा अजिए जिससे लोक डरते थे आपर अँर्वरीक के चरनों मुझे तो पता ही नहीं आया कहां से तब दुर्वार्शा ने का विश्वन भगवान का शुदर्शन है क्योंकि मैंने तरी भक्ति की निरादरी की उन्हों ने इसे भेजा है अब तू बोलेगा तो भगवान मानेंगे नहीं तो मेरे गर्दन कट जाएगी प्यार से बोलिया कि एफवार्ण कर तब अमःीक यह आद जोड़ का सुडर्षन सिका कि उढ़े को जेए धिर बोपेशा यह नहीं ने पूजिये मारिशी पंगर्वाषा तो छोदर्शन एक भगत की बात व dobre चला गया मेरी बांदी बगवगत ने छूटा यंदी एपैमोहं है प्यार से बोलिये धन्गुरु नानक, धन्गुरु नानक, सारे बोलिये, धन्गुरु नानक, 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 धन्गुर करो सब कोई, मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई मीत करो सब कोई ऐसा मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई जाते बिर्था कोई न होए जाते बिर्था कोई न होए मीत करो सब कोई सारी संगत सब की आवाज न होए इतनी संगत बैठी है कैसा मित्तर बनेगा अभी अभी सारे प्रकारण में बार बार कौन सी बात आई है कौन सी बात आई है अम्रित वेला कल सुवा चार बजे का समय धाई बजे सीरी सुग्वनी सहब जी के पाठ का अगर उसे मित्तर बनाना चाहते हो एक दिन तो कोशिश कर लो कम से कम दास की हाथ जोड़ कर बेंते हैं जो कभी नहीं उठें यह दास एक दिन पता क्यों कहता है क्योंकि पता नहीं होता किस दिन किस पे किरपा होनी है पता नहीं होता और अम्रित वेले तो किरपा बरस्ती है जो नहीं उठें एक दिन उठकर देखो चमतकार एक दिन क्योंकि यह जितनी बे संगत जुड़ी होए ना पूरी संसार में, मैंने उन्हें उन्हें एक ही बात कई थी, कि एक दिन उठ जो बस, आज लाखों का अमर्त विले का नेम है, यह मेरी वज़ा से नहीं है, यह अमर्त विले की ताकत है, जिसे वो नशा आ गया ना नाम का, जो लेकर बैठूंगा, यह वही हालत है, इसे नाम का नशा चड़ गया, पूरी रात इंतजार रहता है कि कब वो सम आएगा जब गुर नानक के सामने बैठूंगा, पहर से बोलिया, धन गुर नानक, हाज जोड कर बेंती है, सारी संगत के चर्णों में, सारी संगत के एक एक कि कल सुबा, गुरु साब जी के हजूरी में भाद खड़ करके परण करें, कल सुबा, पौने चार परे तक पहुंचने के पूरी कोशिश करेंगे, कोशिश इसलिए कह रहे है कई बार नहीं हो पाता, गुरु के सामने परण जूठाना पड़ जाए, कोशिश पूरी अब कोशिश का मतलब भी समझ लें, कोशिश का मतलब होता है रात को कम खाना, जल्दी सोना, और अगर किसी को पता है कि नहीं उठा जाना तो आज रात मत सोना भाई, बारा बजे शनान करो, अपना नितने में बैठ जाओ, अधाई बजे यहां पर आजाओ, संगत का लाव अधाओ, एक ही दिन है सुबा का दिवान करके दास आगे चला जाएगा, आगे भी कई जगा पर संगत के दर्शन करने है, और एक बहुत बड़ी खुश कबरी की बात है, अमिर्त वेला टाज जितने भी इस वक संसार में लाइव देख रहे हैं सब, जो पहल शुरी होई थ गुशनाने के मेर से के एक सो तेरा स्थान बनाने है पांथ सालों में, यह हमारी मन की खोशिश है, बाकी गुरु जैसा चाहे, तो उसमें दो मिल के पथर और जोईन हो गए हैं, एक तारिक को रिवा में, एक तारिक अमिर्त वेले, रिवा में भूमी पूजन है, अमिर्त ले ली गई है, और दूसरा पंदरा मार्च को, चौदा पंदरा मार्च को प्रोग्राम है शोलापूर में, सारी संगत के चन्न में बेंती है, चौदा और पंदरा मार्च को शोलापूर में प्रोग्राम है, इसी प्रकार रात का दिवान सुबा अमिर्त वेले का, पंदरा रिक को सुबा अमिर्तवेले दिवान कि समापते के बाद वहीं पर भूवी पूजन रखा गया है क्योंकि शोलापुर में भी जगा ले ली गई है आज ही पहर सिवली अधान गुरुनाने सारी अमिर्तवेला टेश्ट के संगत को जितने भी अमिर्तवेले सारी संगत को लाख लाख बढ़ाई हो इस बात की क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है साथ संगत जी मैं तो ये देखके हैरान होता हूँ कि चलो आपके पास तो इतना संदर गुर्दवारा है पर पौने चार सो के करीफ स्थान है जहां पर अमिर्तवेला चल रहा है साथ संगत जी इंडिया और बाहर मिला के और आप जानकर हैरान होँगे सारी तीन सो स्थान ऐसे हैं जो लोग या तो टेरिस में बैटके या किसी गैरेज में बैटके इस तरह से अमिर्तवेला कर रहे है अलग अलग जगा पर क्योंकि उनके पास जगा नहीं है मैं हैरान हूँ कि गुरुषभ जी ने इतने लाखों गुर्दवारे दिये हैं पर आपर अमिर्तवेले संगत नहीं यहां पर अमिर्तवेले संगत है पर जगह नहीं, प्यार जबोलिया धन गुरुनाने, तो कोशिश है कि स्थान बन जा, संगत वहाँ पर बैठ कर, क्योंकि बरसातों में फिर संगत को बैठनी के जगह नहीं मिलते हैं, जो गार्डन्स में कर रहे हैं, जो ऐसे खुले मैदानों पर अमिरतुला कर रहे हैं, अमिरतुला तूटने का डर रहता है फिर, तो गुरु मेर करे, स्थान जल्दी से जल्दी बन जाएं, क्योंकि ये वो स्थान बनेगे साथ संगत जी, हम चले जाएंगे, हम चले जाएंगे, पर वहाँ पर बैठकर लोग नाम जबते रहेंगे, और मैंने इसके पर एक कड़ी एक जोड़ दिये, और गुरु शेब जी ने किरपा करके सुमत बक्षी है, आपको शाइद पता हो, सुप्रीम कोट का लौ है, कि शेब गुरु गरंजेब जी, सुप्रीम कोट में पहली बार ऐसा हुआ है, कि हम नहीं मानते हैं, पर गड़ गुरा के दे, पर सुप्रीम कोट ने माना है, कि गुरु गरंजेब जी एक जीवित प्रानी है, इसके नाम पर प्रॉपर्टी ली जा सकती है, प्यार से वह लिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, तो जितने भी स्थान अमिर तवेले के बन रहे हैं, जहां जहां भी प्रॉपर्ट ली जा रहे है, सारे स्थान शरी गुरु गरंजेब जीविके नाम कर दिये जाएंगे, क्यों? ताकि फ्यूचर में कोई भी उसे बेचना सेके, कोई वहां पर कुछ और ना कर चेके, केवल नाम जपने का के अंदर हो, अमिर तवेले, बस, प्यार से बोलिये, धन गुरु धन गुरु नानक